आमतौर पर रक्त का थक्का जमने से नुकसान नहीं होता, लेकिन स्थिति तब खतरनाक हो सकती है जब थक्का हृदय, फेफड़े या मस्तिष्क में रक्त के प्रवाह को रोकने लगता है। इसके कारण स्ट्रोक या दिल का दौरा पड़ने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। रक्त के थक्के को रोकने के लिए ब्लड थिनर्स का इस्तेमाल किया जाता है। ब्लड थिनर्स से मतलब है हमारे खून को पतला करने वाले ऐसी दवाइयाँ दोस्तों जिनका यूज़ किया जाता है। अगर हम ऐसे कुछ ड्रग्स की बात करें तो हमें दो तरह के ड्रग्स देखने को मिलते हैं जिनमें शामिल होते हैं एंटी प्लेटलेट्स और एंटी कोगुलेंट। दोस्तों ये ड्रग्स प्लेटलेट्स को एक साथ चिपकाकर और एक तार जाल बनाने से रोकती हैं जो एक ब्लड क्लॉट बनाने में मदद करती हैं। जबकि दोस्तों अगर हम बात करें वॉरफरिन और एसिटामिनोफेन की, तो दोस्तों ये कुछ एंटीकोगुलेंट दवाएं होते हैं जिनका मुख्य कार्य होता है शरीर में दोस्तों रसायनों की प्रतिक्रियाओं के कारण रक्त के थक्के के गठन का विस्तार करना। सीधे शब्दों में कहें तो दोस्तों एंटीकोगुलेंट ऐसे ब्लड थिनर होते हैं दोस्तों जो कि खून के थक्के बनाने की प्रक्रिया को रोकने का काम करते हैं। नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Swasthya Salahkar पर। दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एंटी प्लेटलेट्स ड्रग के बारे में। साथ ही दोस्तों हम जानेंगे कि ऐसी कितनी और भी दवाएं हैं दोस्तों और किस तरह से ये काम करती हैं और इन्हें लेते समय दोस्तों आपको किस तरह की सावधानियों को बरतना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों हम जानेंगे कि कौन-कौन सी वो कंपनियां हैं जो इन दवाओं को बनाती हैं। अगर आप भी दोस्तों ब्लड क्लॉटिंग की समस्या से जूझ रहे हैं या आपके किसी करीबी को इस तरह की परेशानी है दोस्तों, तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव साबित हो सकता है। दोस्तों एंटीकोगुलेंट और एंटीप्लेटलेट दवाएं शरीर के लिए घातक साबित हो सकती हैं, इसलिए बिना डॉक्टर की सलाह के इन दवाओं के प्रयोग से आप बचें। ये वीडियो बनाने का हमारा मकसद सिर्फ आपकी नॉलेज को बढ़ाना है और किसी भी तरह की दोस्तों प्रैक्टिसेस को करने का नहीं है। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि कौन सी हैं एंटी प्लेटलेट्स ड्रग और दवाएं दोस्तों जो कि ली जाती हैं ब्लड क्लॉटिंग को रोकने के लिए, जिससे कि Heart Attack और स्ट्रोक को रोका जा सके। आज जो दोस्तों हमने ड्रग्स लिए हैं उनमें शामिल हैं aspirin, prasugrel,
Aspirin, Ecosprin.
Brilinta और clopidogrel. दोस्तों इन ड्रग्स के बारे में हम बात करेंगे, साथ ही दोस्तों इनको कंपेयर भी करेंगे आपस में। इसलिए दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहें, जिससे कि कोई भी दोस्तों इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। साथ ही दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, then do subscribe to the channel, जिससे कि दोस्तों आगे भी आपको ऐसी और भी वीडियोज़ मिलती रहें। तो दोस्तों बात करते हैं इन ड्रग्स के बारे में, साथ ही दोस्तों इनके बेनिफिट, साइड इफेक्ट और किस तरह से दोस्तों इन ड्रग्स का यूज़ किया जाता है इसके बारे में भी बात करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें aspirin की दोस्तों, तो aspirin जो है एक जेनरिक ड्रग है यहाँ पर। वहीं बात करें prasugrel की दोस्तों, तो ये भी जेनरिक ड्रग है।
Aspirin जो दोस्तों एक और ड्रग हमने लिया है जिसको ecosprin के नाम से भी जाना जाता है, ये भी जेनरिक ड्रग में आता है दोस्तों। brilinta जो है दोस्तों ये एक ब्रांडेड ड्रग है, इसके बारे में दोस्तों आगे हम बात करेंगे। वहीं आपको देखने को मिलता है clopidogrel दोस्तों, जो कि ये भी दोस्तों एक जेनरिक ड्रग है। अगर हम दोस्तों बात करें किन किन नाम से ये ड्रग आपको मार्केट में देखने को मिल जाते हैं, तो अगर हम दोस्तों Aspirin की बात करें तो Aspirin आपको देखने को मिल जाता है Aspirin के नाम से, जिसे बनाते हैं एस्ट्राजेनेका। लॉप्रिन के नाम से दोस्तों आपको मिल जाता है, जिसे बनाते हैं टॉरेंट फार्मास्यूटिकल लिमिटेड। इसके अलावा दोस्तों आपको ये ड्रग देखने को मिल जाता है एएसए के नाम से, इसे जाइडस कैडिला बनाते हैं। और दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है दिल्ली स्प्रिन, जिसे बनाते हैं एरिस्टो फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड। इसके अलावा कुछ और भी कंपनियां दोस्तों जो Aspirin को बनाती हैं और डिफरेंट नेम से सोल्ड करती हैं। वहीं दोस्तों बात करें prasugrel की, तो दोस्तों ये भी जेनरिक ड्रग है जिसे बनाते हैं टॉरेंट फार्मास्यूटिकल लिमिटेड प्रेक्स के नाम से। इसके अलावा दोस्तों इसे प्रेसुडॉक के नाम से बेचते हैं ल्यूपिन लिमिटेड। इसके अलावा दोस्तों सिप्ला लिमिटेड इसे बेचते हैं प्रेसुबेस के नाम से और जाइडस कैडिला दोस्तों इसे बनाते हैं प्रेसुग्रिन के नाम से। तो दोस्तों इस तरह से इस ड्रग को अलग अलग कंपनियां बनाती हैं। वहीं बात करें दोस्तों अगर हम Aspirin की दोस्तों, तो Aspirin ऑलरेडी दोस्तों यहाँ पर ecosprin के नाम से सोल्ड होता है। दोस्तों ecosprin को बनाते हैं यूएसबी लिमिटेड, जो कि एक Aspirin का ही दोस्तों पार्ट होता है। Aspirin से ही ये टैबलेट बना होता है। brilinta की दोस्तों बात करें, brilinta दोस्तों एक ब्रांडेड ड्रग है जिसको बनाते हैं एस्ट्राजेनेका दोस्तों। इसके अलावा और भी कोई भी कंपनी दोस्तों इस ड्रग को नहीं बनाती है, सिर्फ एस्ट्राजेनेका ही दोस्तों इस ड्रग को बनाते हैं। clopidogrel की दोस्तों बात करें तो इसको बनाते हैं सन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड क्लोपिलेट के नाम से। इसके अलावा दोस्तों इस ड्रग को बनाते हैं ल्यूपिन लिमिटेड, जो कि दोस्तों बेचते हैं क्लोपीटैब के नाम से। सिप्ला लिमिटेड दोस्तों इसे बेचते हैं क्लोपीवैस के नाम से और टॉरेंट फार्मास्यूटिकल दोस्तों इस ड्रग को बनाते हैं डैपलेट के नाम से। तो अलग अलग कंपनियां दोस्तों इन ड्रग्स को बनाती हैं और डिफरेंट ब्रांड नेम्स के साथ दोस्तों इन्हें बेचती हैं। दोस्तों ये सारे जो ड्रग हैं वो टैबलेट फॉर्म में आपको देखने को मिलते हैं। कोई भी दोस्तों यहाँ पर कैप्सूल फॉर्म में या पाउडर फॉर्म में या दोस्तों इंजेक्शन के फॉर्म में यहाँ पर अवेलेबल आपको नहीं होता है। ये सारे ड्रग आपको टैबलेट फॉर्म में देखने को मिलते हैं। प्राइस रेंज की दोस्तों अगर हम बात करें तो इनका प्राइस जो रहता है दोस्तों वो अलग अलग प्राइस रहता है। जैसे अगर हम बात करें Aspirin की दोस्तों, तो Aspirin आपको चार रुपये से तीस रुपये के बीच में मिल जाता है। इसका पूरा स्ट्रिप आपको मिल जाता है जिसमें दस से चौदह टैबलेट आपको देखने को मिल जाते हैं। वहीं दोस्तों prasugrel की दोस्तों अगर हम बात करें तो ये आपको मिल जाता है पैंसठ रुपये से तीन सौ रुपये के बीच में दोस्तों। अगेन जो कि डिपेंड करता है कि आप किस कंपनी का दोस्तों ये ड्रग खरीद रहे हैं। इसमें आपको दस टैबलेट देखने को मिल जाते हैं एक स्ट्रिप के अंदर। ecosprin की बात करें दोस्तों, जो कि अगेन Aspirin का पार्ट है, तो ये भी दोस्तों आपको बहुत ही कम कॉस्ट में मिल जाता है दोस्तों। इसका जो कॉस्ट रहता है वो रहता है आपका दस रुपये, जिसमें आपको चौदह टैबलेट देखने को मिल जाते हैं एक स्ट्रिप के अंदर। brilinta की दोस्तों बात करें तो brilinta जो है दोस्तों वो थोड़ा महंगा आपको देखने को मिलेगा क्योंकि एक ब्रांडेड ड्रग है। तीन सौ नब्बे से चार सौ पचास रुपये के बीच में दोस्तों आपको ये टैबलेट जो है वो मिल जाता है, जिसमें मिनिमम आपको चौदह टैबलेट देखने को मिलते हैं एक स्ट्रिप के अंदर।
वहीं दोस्तों अगर हम बात करें clopidogrel की दोस्तों, तो यहाँ पर इसमें दोस्तों आपको देखने को मिलते हैं 10 से 15 टैबलेट पर स्ट्रिप में। अब दोस्तों ये जो ड्रग है ये आपको अलग अलग फॉर्म में मिल जाते हैं। जैसे Aspirin की अगर हम बात करें, Aspirin आपको मिल जाता है पिछहत्तर एम जी, एक सौ पचास एम जी, इसके अलावा पचास एम जी में आपको मिल जाता है। वहीं दोस्तों अगर हम prasugrel की दोस्तों अगर हम बात करें तो ये आपको मिल जाता है पाँच एम जी में, दस एम जी, इसके अलावा पिछहत्तर और एक सौ पचास एम जी में दोस्तों आपको ये मिल जाता है। ecosprin की बात करें तो दोस्तों ये भी आपको पिछहत्तर से एक सौ पचास एम जी के बीच में मिल जाता है। brilinta की दोस्तों बात करें तो ये आपको साठ एम जी और नब्बे एम जी दो रेंज में दोस्तों आपको ये देखने को मिल जाता है। वहीं clopidogrel की बात करें दोस्तों तो clopidogrel आपको देखने को मिल जाता है पिछहत्तर, एक सौ पचास और तीन सौ एम जी में दोस्तों आपको ये देखने को मिल जाता है। अब इन ड्रग्स का यूज़ कहाँ पर किया जाता है दोस्तों, तो कॉमनली इन ड्रग्स का यूज़ किया जाता है दोस्तों Heart Attack को रोकने के लिए, उसके अलावा दोस्तों जो एंजाइना पेन होता है उससे रोकने के लिए, चेस्ट पेन को कंट्रोल करने के लिए, Heart Attack के ट्रीटमेंट के लिए दोस्तों या Heart Attack से बचाव के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। उसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें तो स्ट्रोक को रोकने के लिए या स्ट्रोक को दोस्तों प्रिवेंट करने के लिए भी इन ड्रग्स का यूज़ किया जाता है। इस तरह से दोस्तों इन ड्रग्स का यूज़ में लाया जाता है। ये ड्रग्स क्या करते हैं दोस्तों, ये ड्रग्स जो हैं वो दोस्तों जो फॉर्मेशन होता है ब्लड क्लॉट्स का उसको तोड़ने का काम करते हैं, जिससे कि जो ब्लड क्लॉट है दोस्तों वो ना बने वहाँ पर और जो ब्लड का फ्लो है वो मेंटेन रहे या बिल्कुल प्रॉपरली दोस्तों वो फ्लो होता रहे। क्योंकि ब्लड फ्लो दोस्तों जब हल्का पड़ता है तो फिर कहीं ना कहीं आपको फिर हार्ट की प्रॉब्लम या फिर स्ट्रोक की प्रॉब्लम के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। बेनिफिट्स की दोस्तों अगर हम बात करें तो Aspirin जो है दोस्तों वो क्या करता है, आपके जो भी एंजाइना पेन होता है दोस्तों या फिर जो हार्ट या स्ट्रोक के चांसेस रहते हैं दोस्तों उसको कम करने का काम करता है और आपका जो ब्लड फ्लो होता है दोस्तों उसको प्रॉपर मेंटेन करने के लिए भी दोस्तों इसका यूज़ किया जाता है। Aspirin का यूज़ ज़्यादातर उन लोगों को ज़्यादा किया जाता है दोस्तों जिनको ऑलरेडी एक Heart Attack हो चुका है और दूसरा Heart Attack दोस्तों उनको ना आए, इसलिए दोस्तों Aspirin को दिया जाता है वहाँ पर। उसके अलावा जिनको एंजाइना पेन की दिक्कत रहती है, चेस्ट पेन बहुत ज़्यादा रहता है, तो वो भी दोस्तों इसका प्रयोग करते हैं। prasugrel की दोस्तों अगर हम बात करें तो दोस्तों ये एक एंटी प्लेटलेट मेडिसिन है जो कि Blood Thinner की तरह काम करती है, जो कि दोस्तों जो सेल्स होते हैं आपके जिनको हम प्लेटलेट बोलते हैं दोस्तों वो एक साथ ना रहें, एक साथ जमा ना हो दोस्तों, उनको दूर करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, उनको तोड़ने के लिए। उसके अलावा दोस्तों जो ब्लड क्लॉटिंग हो जाता है दोस्तों हमारे वेन्स में, जो हमारा खून दोस्तों जम जाता है तो उसको भी ये दोस्तों तोड़ देता है, जिससे कि जो ब्लड फ्लो है वो बना रहे प्रॉपरली। और दोस्तों किसी भी तरीके का Heart Attack या फिर पल्मोनरी दोस्तों एम्बोलिज्म जो होता है उसके चांसेस ना बने, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए दोस्तों यहाँ पर इस ड्रग का यूज़ किया जाता है।
ecosprin की बात करें तो अगेन दोस्तों Aspirin का ये पार्ट होता है। तो Aspirin के जो भी दोस्तों हमने अभी तक आपको बताया है तो वही आपको यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। सेम एंजाइना पेन के लिए इसका यूज़ होता है, हार्ट अटैक प्रिवेंशन के लिए या हार्ट अटैक के ट्रीटमेंट के लिए, स्ट्रोक को रोकने के लिए, स्ट्रोक की दोस्तों आगे you know chances ना बने उससे बचाने के लिए दोस्तों यहाँ पर ecosprin का यूज़ किया जाता है। brilinta की दोस्तों बात करें तो ये जो टैबलेट होते हैं, ये जो ड्रग होता है दोस्तों, ये एंटीप्लेटलेट मेडिसिन होते हैं जो कि Blood Thinner का काम करते हैं, यानी खून को दोस्तों पतला कर देते हैं ये जो ड्रग। अगर हम इनका कॉमन दोस्तों काम बोलें इन ड्रग्स का क्या काम होता है, तो दोस्तों ये आपके खून को थोड़ा पतला कर देते हैं, जिससे कि आपका खून जो है दोस्तों प्रॉपरली वो फ्लो होता रहे बॉडी में और किसी भी तरीके का दोस्तों जो ब्लड क्लॉटिंग है वो ना हो। ब्लड क्लॉटिंग नहीं होता है तो हार्ट अटैक और स्ट्रोक के जो चांसेस होते हैं वो आपके कम हो जाते हैं। इसके अलावा जो भी दोस्तों डीप वेन पल्मोनरी एम्बोलिज्म होता है या उसके अलावा दोस्तों डीप थ्रोम्बोसिस होता है, उसको भी दोस्तों ये रोकने का काम करता है। तो इन केसेस में दोस्तों इस ड्रग का यूज़ किया जाता है। वहीं दोस्तों अगर हम clopidogrel की दोस्तों अगर हम बात करें तो clopidogrel का यूज़ किया जाता है हार्ट अटैक को प्रिवेंट करने के लिए, स्ट्रोक को प्रिवेंट करने के लिए। उसके अलावा दोस्तों जो हार्ट अटैक आने के चांसेस होते हैं या पेरिफेरल वैस्कुलर डिजीजेज होते हैं दोस्तों, उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये क्या करता है दोस्तों, जो दोबारा आपको चांसेस होते हैं हार्ट अटैक होने के, स्ट्रोक होने के, उसको दोस्तों ये कम कर देता है। तो ऑलमोस्ट दोस्तों सेम यूज़ के लिए, सेम पर्पज़ के लिए इन ड्रग्स का यूज़ किया जाता है, बस तरीके बदल जाते हैं यहाँ पर। साथ ही दोस्तों ड्रग का नाम है वो भी यहाँ पर बदल जाता है, क्योंकि सभी ड्रग्स में कुछ ना कुछ चेंजेस आपको देखने को मिल जाते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें दोस्तों, कुछ कॉमन साइड इफेक्ट तो आपको Aspirin की बात करें तो आपको हार्ट बर्न की दिक्कत हो सकती है, ब्लीडिंग टेंडेंसी ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि हो सकता है ज़रा सा आपको कट लगे तो खून नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा बहे, तो ये कुछ आपको सिम्टम देखने को मिल सकते हैं। उसके अलावा नौशिया की दिक्कत हो सकती है, पेट थोड़ा गड़बड़ा सकता है अगर आप इसका यूज़ कर रहे हैं लंबे समय से, वॉमिटिंग की दिक्कत भी दोस्तों आपको यहाँ पर हो सकती है। तो इस तरह के दोस्तों कुछ आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। जनरली ये साइड इफ़ेक्ट दोस्तों इतने सीरियस नहीं होते हैं। इनकेस अगर साइड इफ़ेक्ट आपको सीरियस लग रहे हैं तो आप इसका यूज़ करना बंद कर दीजिए और तुरंत आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए कि आपको ये प्रॉब्लम हो रहा है। prasugrel की बात करें दोस्तों तो prasugrel में साइड इफ़ेक्ट के तौर पर आपको सिर्फ ब्लीडिंग का प्रॉब्लम ही देखने को मिल सकता है, यानी कि कोई भी चोट लगता है या कोई इंजरी आपको होती है तो ब्लीडिंग में भी थोड़ी ज़्यादा हो जो नॉर्मली आपके साथ होता है, तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं। Aspirin में अगेन दोस्तों जो Aspirin के जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वहीं यहाँ पर आपको इस टैबलेट में भी देखने को मिल जाते हैं। brilinta की दोस्तों बात करें तो brilinta में क्या होता है दोस्तों, साइड इफेक्ट के तौर पर आप देख सकते हैं ब्लीडिंग की प्रॉब्लम देख सकते हैं और ब्रेथलेसनेस आपको हो सकती है, हो सकता है आपको सांस लेने में तकलीफ हो, तो इस तरह की दोस्तों कुछ आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकती हैं। clopidogrel की दोस्तों बात करें तो clopidogrel का दोस्तों अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो साइड इफेक्ट के तौर पर हो सकता है आपको देखने को मिले ब्लीडिंग की प्रॉब्लम, क्योंकि ब्लीडिंग जो है दोस्तों कहीं ना कहीं वो सभी में एसोसिएटेड रहेगा, क्योंकि जो है ये खून को पतला कर देता है। तो ज़रा सी भी चोट आपको लगती है दोस्तों तो ब्लीडिंग जो है आपका वो नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा होता है, क्योंकि खून आपका ऑलरेडी थोड़ा पतला हो चुका होता है। तो ब्लीडिंग की प्रॉब्लम यहाँ पर रह सकती है। ऐसे में दोस्तों अगर आप इस मेडिसिन को या इन ड्रग्स को ले रहे हैं तो आपको बचना है, ज़्यादा कोई ऐसा काम नहीं करना जहाँ पर इंजरीज होने के चांसेस हों, कट्स होने के चांसेस हों आपके शरीर पर, क्योंकि ब्लीडिंग जो है दोस्तों वो नॉर्मल से ज़्यादा होगा, क्योंकि ऑलरेडी आपका जो ब्लड है वो काफ़ी थिन हो चुका है पहले से इन ड्रग्स का यूज़ करने से। किस तरह से दोस्तों आपको इन ड्रग्स को लेना चाहिए दोस्तों, तो हम बात करें तो इन ड्रग्स को दोस्तों आपको डायरेक्टली लेना है, यहाँ पर आपको च्यू नहीं करना है। Aspirin की दोस्तों हम बात नहीं कर रहे हैं, Aspirin के अलावा हम और ड्रग्स की बात कर रहे हैं। डायरेक्ट आपको निगल लेना है दोस्तों, जैसे भी आप लेते हैं इसको पानी के साथ में आपको लेना है। और खाना खाने के बाद दोस्तों आपको इन ड्रग्स को लेना है, खाना खाने से पहले इस ड्रग को नहीं लेना है। कोशिश करिए उसी टाइम पर आप ड्रग को लें जो टाइम पर आप लेते हैं, जो टाइम आपको डॉक्टर ने बताया है। बिना डॉक्टर के कंसल्टेशन के इस ड्रग को ना लें दोस्तों, क्योंकि बहुत ही ये सीरियस ड्रग होता है। इसके सीरियस सिम्टम भी अगर आपको देखने को मिल सकते हैं, इसके सीरियस दोस्तों साइड इफेक्ट भी आपको देखने को मिल सकते हैं अगर आप बिना डॉक्टर के एडवाइस के इन ड्रग्स को लेना शुरू कर देते हैं तो। Aspirin की दोस्तों अगर हम बात करें तो Aspirin जो है दोस्तों आपको पानी में मिक्स करके डिसॉल्व करके लेना है, यानी कि इसको जो है आपको पानी में थोड़ी देर के लिए डिसॉल्व कर देना है, उसे मिला लेना है घोल करके दोस्तों। उसके बाद दोस्तों उस पानी को आपको पी जाना है, एक गिलास पानी में आपको मिक्स करके Aspirin को लेना है। तो इस तरह से दोस्तों आपको इन ड्रग्स का यूज़ करना है। सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें दोस्तों तो Aspirin की अगर हम बात करें, अल्कोहल के साथ में आपको इसे बिल्कुल भी नहीं लेना है अगर आप अल्कोहल लेते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान, यानी वो महिलाएं जो प्रेगनेंसी में हैं या ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं, उन्हें इसे यूज़ करने से पहले डॉक्टर से एक बार बात कर लेनी चाहिए। डॉक्टर अगर आपको अलाउ करते हैं, रेकमेंड करते हैं, तो फिर आप इस ड्रग को ले सकते हैं, अपनी मर्ज़ी से इस ड्रग को ना लें। ड्राइविंग के समय इस ड्रग का यूज़ नहीं करना चाहिए। उसके अलावा अगर आपको किडनी से संबंधित या लिवर से संबंधित किसी भी तरीके की परेशानी है तब भी दोस्तों आपको इसका यूज़ करने से बचना चाहिए, क्योंकि फिर ये कहीं ना कहीं सीरियस कॉजेज़ कर सकता है। prasugrel की दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको अल्कोहल के साथ में दोस्तों आप इसको ले सकते हैं, यहाँ पर सेफ बताया गया है कंपनी की ओर से, यानी कि prasugrel को अल्कोहल के साथ लिया जा सकता है। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान आप डॉक्टर से एक बार डिस्कशन कर सकते हैं, उसके बाद दोस्तों आप इसका यूज़ करना शुरू कर सकते हैं। ड्राइविंग के दौरान भी दोस्तों इसे सेफ माना गया है। किडनी से संबंधित प्रॉब्लम है तब भी दोस्तों आप डॉक्टर की कंसल्टेशन के बाद इसको लेना शुरू कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लिवर से संबंधित कोई परेशानी है तो इसको आपको नहीं लेना चाहिए, या अगर आप लेना भी चाहते हैं तो पहले डॉक्टर से पूछ लीजिए, अगर वो आपको अलाउ करते हैं तभी इसको यूज़ करिए, अदरवाइज़ इसका यूज़ आप बिल्कुल ना करें। ecosprin की बात करें दोस्तों तो ये Aspirin का पार्ट होता है। जैसे दोस्तों हमने Aspirin के बारे में आपको बताया, उसी तरह आपको इसके यूज़ करते समय इन बातों को ख्याल रखने से अल्कोहल के साथ में नहीं लेना है। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान दोस्तों डॉक्टर से आप कंसल्ट करके इसे ले सकते हैं। ड्राइविंग के दौरान इसे लेने से बचें और किडनी और लिवर की समस्या होने पर भी दोस्तों इसका प्रयोग ना करें। वहीं बात करें brilinta की दोस्तों तो brilinta का यूज़ करते समय अल्कोहल के साथ में इसे बिल्कुल भी ना लें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सीरियस हो सकता है। प्रेगनेंसी, ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान आप डॉक्टर की कंसल्टेशन से इसे ले सकते हैं। ड्राइविंग के दौरान इसे बिल्कुल सेफ़ माना गया है, यानी ड्राइविंग से पहले या ड्राइविंग के समय आप इसे ले सकते हैं, ऐसा कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। उसके अलावा दोस्तों किडनी से संबंधित परेशानी है तब भी आप इसे ले सकते हैं डॉक्टर के कंसल्टेशन के बाद। और लिवर से संबंधित परेशानी है तो फिर आप इसे बिल्कुल भी ना लें क्योंकि दोस्तों लिवर के लिए ये सही नहीं बताया गया है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें clopidogrel की दोस्तों, तो अल्कोहल के साथ में इसे नहीं लेना चाहिए। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान दोस्तों इसे सेफ माना गया अगर डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं। ड्राइविंग के दौरान भी आप इसे ले सकते हैं। किडनी से संबंधित कोई परेशानी है, ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो डॉक्टर के एडवाइस के बाद आप इसे लेना शुरू कर सकते हैं। वहीं लिवर के साथ में भी दोस्तों इसे सेफ माना गया है, लेकिन डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना दोस्तों इसे लेना शुरू ना करें। तो इस तरह से दोस्तों आप इन प्रोडक्ट का सेफ्टी को लेकर दोस्तों ख्याल रखें क्योंकि सेफ्टी बहुत ज़रूरी हो जाता है। बिना ये जाने दोस्तों कि किस ड्रग का क्या साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकता है, किस बीमारी के साथ में आप उसे ले सकते हैं, किस बीमारी के साथ नहीं ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों इसके अलावा कुछ ऐसी दवाइयाँ भी होती हैं जिनके साथ में हमें किसी पर्टिकुलर दवाई को नहीं लेना चाहिए क्योंकि फिर कहीं ना कहीं वहाँ पर इंटरेक्शन हो जाता है, फिर उसका रिएक्शन हमें बॉडी पर देखने को मिल जाता है। तो अगर हम Aspirin के साथ में दोस्तों कुछ ड्रग्स की बात करें जो कि बिल्कुल नहीं लेने चाहिए तो उसमें हमें देखने को मिलता है दोस्तों निमेसुलाइड, ऑक्सीफेन ब्यूटाजोन और उसके अलावा दोस्तों हमें देखने को मिलता है मेटामिजोल। तो दोस्तों ये कुछ ड्रग्स हैं जो कि Aspirin के साथ में हमें बिल्कुल भी नहीं लेने चाहिए। prasugrel की दोस्तों अगर हम बात करें तो prasugrel के साथ में भी कुछ ड्रग्स हैं दोस्तों जो कि बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, जिसमें हमें देखने को मिलते हैं थियोफाइलिन, उसके अलावा दोस्तों हमें देखने को मिलता है वॉरफिन और हमें देखने को मिलता है दोस्तों फिनिनडियोन। तो दोस्तों ये कुछ ड्रग्स हैं जो कि बिल्कुल भी हमें नहीं लेने चाहिए इसके साथ में। Aspirin अगेन दोस्तों बात करें, ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं Aspirin के बारे में, तो आपको निमेसुलाइड नहीं लेना चाहिए दोस्तों इसके साथ में। उसके अलावा दोस्तों हमें ऑक्सीफेन ब्यूटाजोन नहीं लेना चाहिए इसके साथ में, और दोस्तों हमें नहीं लेना चाहिए मेटामिजोल। उसके अलावा दोस्तों हमें थियोफिलिन नहीं लेना चाहिए brilinta के साथ में। वहीं clopidogrel की बात करें दोस्तों, तो clopidogrel का यूज़ करते समय हमें बेमीपेरिन, डोल्टेपेरिन और हेपरिन का यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि इन ड्रग्स का दोस्तों अगर आप साथ में यूज़ कर रहे हैं तो फिर उसके सीरियस दोस्तों लाइफ थ्रेटनिंग इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं बॉडी के ऊपर। तो इन ड्रग्स का यूज़ दोस्तों आपको नहीं करना चाहिए बाकी ड्रग्स का यूज़ करते समय। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने बात की कुछ ऐसे ड्रग्स के बारे में दोस्तों जिनका यूज़ किया जाता है Heart Attack और स्ट्रोक को रोकने के लिए। साथ ही दोस्तों जो ब्लड क्लोटिंग होता है शरीर में उससे बचने के लिए भी दोस्तों इन ड्रग्स का यूज़ किया जाता है। ये Blood Thinner के तौर पर काम करते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसी और भी वीडियोस आप देखना चाहते हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें और जुड़े रहें दोस्तों हमारे चैनल Swasthya Salahkar के साथ ऐसे ही और भी वीडियोज़ को देखने के लिए। वीडियो में आप सभी अंत तक जुड़े रहे उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।